हलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चैनल आए आज हम नाशपाती के बारे में बात करते हैं क्योंकि नाशपाती एक ऐसा फल है जिससे सभी लोग परीचित तो होते हैं लेकिन इसे साधारण फल मानते हैं लेकिन इसमें इतने सारे ओशदिये गुण होते हैं जो सीधे आपके स्वा हमारे बहतर स्वास थके लिए आवश्यक होते हैं इसमें कुछ प्रभावकारी और सक्रिय घटक जैसे पोटेशियम, फिनालिक, कंपाउंट, फॉलेट, फाइबर, तामबा, मैगनीज, विटामिन सी, विटामिन के, विटामिन बी कॉंपलेक्स, एंटियोक्सिडेंट, फि बर जैसे कई पोशकतक्टव पाए जाते हैं, पोशकत्टवों का अच्छा स्रोत होने के कारण यह है कई स्वास्तला परदान करता है, नाशपाती के सेवन से कबजिकी समस्या से रहत मिलती है, और गरभावस्था के समय महिलाओً को अपने और अपने बच्चे के स्वास्त इस्था के लिए जरूरी अहार लेना अवश्यक हो जाता है? ऐसे में नाशपाती अच्छा विकल्ब होता है. गर्भावस्था के समय नाशपाती का नियमित सिवन करने से, इसतन्पान के समय आने वाली परिशानियों से बचा जा सकता है इसमें कई ऐसे पोशक तत्व हैं जो बच्चों के समगर विकास के लिए अवश्यक है जो मा और बच्चे दोनों को उर्जा अपलब्द कराते हैं साथ ही नाशपाती के फायदे वजन कम करने में भी मदद करते हैं और कोलेस्ट्रॉल, हिर्दै रोग, मधुमे, कैंसर और मोटापे, सूजन, आदी में से समबंदित खत्रों को कम करने में सक्षम है और नाशपाती उन व्यक्तियों के लिए लापकारी फल है जो पत्री के रोग से पेड़ित हैं गुर्दे की पत्री के लिए नाशपाती का उपयोग कर सकते हैं क्योंकि इसमें आकसलेट की मात्रा बहुत कम होती है दैने का धार पर नाशपाती का सेवन नियमेत रूप से करने से यह आन्तों के मूवमेंट को बनाये रखता है और नाशपाती में आयोडिन की प्रचुर मात्रा होती है जो मरीजों को घेंगा बिमारी को कम करने में मदद करता है और बड़ी उम्रके लोगों को आंत्रिक अंगों को फिल्टर करने के लिए नियमेत रूप से नाशपाती के सेवन को बढ़ावा देना चाहिए यह केल्शियम का स्टोर करने और रक्तवाहिकाओं को नरम करने में भी मदद करता है यह अपच, गाउट, एनीमिया, कब्ज और कुपोशन जैसे रोगों से शुटकारा पाने में प्रभावी धंग से मदद मिल सकती है इससे नाशपाती के लाभ मुहासों के लिए भी है नाशपाती में उच्च श्रेणी के विटामिन और खनेज उपलब्ध होते हैं जो तवच्चा में उपस्थिक एसिट को नश्ट करने और तवच्चा के पी-एच संतुलन बनाने का कारे करते हैं सांती नाशपाती का जूस शरीर में मौजूद बैक्टेरिया को नश्ट करने में मदद करता है और प्रोटीन और वसा के पाचन में सहायता करता है इसे शरीर का कोशुद करने में मदद मिलती है और विशाक्त पदार्तों के निर्मान को रोकने में भी मदद मिलती है यदि आपकी तवचा तैली है और इसे छुटकारा चाहते हैं तो नाशपती का उपयोग कर सकते हैं आप एक पका हुआ नाशपती को मसल कर उसमें आधा चमश शहद और थोड़ी सी क्रीम मिलाकर मिश्रन तयार करें और अपने चहरीव गर्दन पर लगाकर 20-25 मिनट तक रहने दें ये मिश्रन आपकी तवचा में उपलब्ध तेल को और शोशित कर बाहर निकालने में मदद करता है साथी नाशपती गले से संबंदे द्रोगों के उपचार के लिए भी अधिक उपयोगी होता है ऐसे इस्तिती में दिन में दो बार नाशपती के जूस के साथ शेहत का उपयोग कर सकते हैं नाशपती में गलूसिटोल नामाक एक प्राकरितिक एलकोहल पाया जाता है जो बालों की जड़ों में जाकर बालों को मजबूत करता है और बालों को स्वस्तर रखता है इसके लिए एक पका हुआ नाशपाती थोड़ा सा सेव का सिरका और दो बड़े चमच पानी मिलाकर अपने बालों में लगा सकते हैं इससे बालों में नहीं चमक आ जाएगी बहुत से लोगों को उनकी किसी बिमारी की वजह से कुछ फल खाने की मनहाई होती है लेकिन नाशपती एक ऐसा फल है जिसे हर कोई खा सकता है नाशपती नीबू या संत्रे की तरह ऐसेडिक फल नहीं है और इसे आसानी से पचाया जा सकता है इसे किसी प्रकार की अलर्जी भी नहीं होती है इसे खाने का सबसे अच्छा समय सुबह का होता है नाशपती में लेवलोज होता है यह शुगर का एक प्राकृतिक रूप है जो की बहुत स्वास्तवर्दक होता है जब कुछ मीठा खाने का मन होता है तो इसे खाया जा सकता है टौफी या केंडी खाने की बज़ाए मीठे के लिए नाशपती खाना बहुत अच्छा होता है यह बलड शुगर लेवल नहीं बढ़ाता है तो फ्रेंड सहत के लिए नाशपती खाना भी बहुत ही अच्छा होता है लेकिन नाशपती को काटने के बाद आक्सी करण के कारण नाशपाती भूरे रंग में तेजी से बदलने लगता है। इसलिए इसका सेवन काटने के बाद तुरंथ ही कर लेना चाहिए। भूरा रंग आने से रोकने के लिए नीबू का रस उसके टुकड़ों पर लगा सकते हैं। तो फ्रेंड आप नाशपाती फल का सेवन सावधानी और सिमित मात्रा से करके आप अपनी सेहत को स्वस्थ रख सकते हैं। नाशपाती के बारे में इतनी ही बाते और स्वास्त से जुड़ी हुई बाते हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।